श्री राम दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल पे। मैं रोहित आप सभी के साथ। मुझे उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और देखिए, अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन किया है। बैंक निफ्टी के चार्ट को देखिए आप, अगर आप बिल्कुल अच्छे तरीके से देखोगे तो आपको समझ में आएगा, क्योंकि देखिए मैं हमेशा लॉजिक के ऊपर बात करना पसंद करता हूं और लॉजिक के साथ काम करना पसंद करता हूं। इस जगह देखिए जी, आपको मैं लेवल इस जगह दिखाना चाह रहा हूं। जे वाला लेवल अगर आप देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा। देखिए जे लेवल, ठीक है, इस जगह ये पूरा लेवल आपको दिखाई दे रहा है। हमने कल भी आपसे बात की थी कि भाई अगर आपको इस जगह देखिए सीई में काम करना है, अगर मैं बात करूं इस जगह अगर आपको सीई में काम करना है तो बाज़ार में देखिए इस जगह छत्तीस हज़ार आठ सौ के ऊपर निकलता है बाज़ार, तो आप इस जगह सीई में बाइंग कर सकते हो। मैंने ऐसा क्यों बोला था, सबसे पहले मैं आपको जो बताना चाहूँगा ऐसा मैंने क्यों बोला था, क्योंकि अगर आप देखोगे, देखिए यहाँ पे सबसे पहले मैं दिखाना चाहूँगा एक तारीख, एक तारीख से फिर दो तारीख, फिर तीन तारीख, और देखिए अब इस जगह आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि भाई इस जगह देखिए आपका जो बाज़ार है वो बाज़ार देखिए इस जगह कंसुलेट कर रहा था। देखिए ये बाज़ार है, इस जगह आपको दिखाई दे रहा है पूरा कंसुलेट किया था। उसके बाद भी अगर आप देखोगे बाज़ार है, देखिए कंसुलेट किया। उसके बाद भी अगर आप देखोगे रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है और इस जगह भी रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। उसके बाद भी अगर आपको दिखाई देगा तो ये भी रेजिस्टेंस है और ये भी रेजिस्टेंस है, ठीक है। जब बाज़ार इस रेजिस्टेंस को पार करता है, यानी अगर मैं बात करूं इस लेवल को पार करता है तो उसमें एक बड़ी तेज़ी आपको दिखाई देती है। यहाँ पे अगर आप देखोगे उससे पहले भी देखिए ये बड़ी तेज़ी आपको दिखाई देती है। इस जगह मैं आपसे बात करना चाहूँगा, देखिए छत्तीस हज़ार आठ सौ के लेवल से इसमें बड़ी तेज़ी देखने को मिली और इसने जो हाई मारा इस जगह, इस जगह जो हाई मारा इसने, वो कहीं ना कहीं देखिए इस जगह आपको देखने को मिलेगा सैंतीस हज़ार के आसपास, सैंतीस हज़ार के आसपास का हाई मारा। यानी अगर मैं बात कहूँ तो यहाँ पे देखिए इसमें 200 पॉइंटों की आपको तेज़ी देखने को मिली। अब आप सोचिए बैंक निफ्टी में अगर आप 200 पॉइंटों की तेज़ी दिखाई दे रही है और आपने इस जगह कोई सीई बाइंग करके रखा है तो उसमें जो आपको तेज़ी कम से कम जो दिखाई देगी वो इस जगह 200 से लेके 300 पॉइंट की तेज़ी आपको दिखाई देगी ऑप्शन के अंदर। आज भी अगर आप देखोगे तो आज भी देखिए मार्केट ओपन हुआ, इस जगह क्या हुआ, मार्केट ओपन हुआ। मार्केट ओपन होते ही इसने देखिए ऊपर की साइड हाई मारा और जो कि कहीं ना कहीं इस जगह जो हाई था वो सैंतीस हज़ार सैंतीस हज़ार एक सौ पचास रुपये के समथिंग का हाई था। और मैंने एक कॉल भी दिया था उसमें, लेकिन हुआ क्या कि भाई देखिए बाज़ार के अंदर अगर, अगर आप देखोगे तो इसमें देखिए आपको काफ़ी जल्दी देखिए तेज़ी देखने को मिली।
इसलिए मैं आपसे हमेशा कहता हूँ कि वही लेवल देख के काम कीजिए, किसी के कॉल के कॉल के ऊपर भरोसा ही नहीं करना, ना किसी कॉल के ए, का वेट करना कि भाई कि कोई हमको कॉल देगा उसके बाद मैं काम करूँगा। अगर आपको लेवल पता है, आपको पता है कि भाई मुझे इस जगह बाइंग करना है तो आप बाइंग करोगे। अगर आपको पता है कि भाई मुझे इस जगह सेलिंग करना है, इसको देखिए जैसे ही बाज़ार नीचे की साइड जाएगा मुझे सेलिंग करना है तो आप सेलिंग करोगे। लेकिन आपको पता ही नहीं है तो आप कहीं ना कहीं किसी ना किसी के भरोसे रहोगे और जो आपका कॉल में जो प्रॉफिट हो सकता है उस प्रॉफिट को नहीं ले पाओगे। जबकि देखिए लोगों ने इस जगह प्रॉफिट बनाया है, ऐसा नहीं बनाया कि इस वाली जो कॉल था उस पर कॉल पे प्रॉफिट नहीं बना, बनाया है। लेकिन वही बात है ना कि आप किसी सीई को, आप किसी सीई को या आप किसी पीई को कितनी जल्दी आप बाइंग करते हो और कितनी जल्दी सेल करते हो। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। काफ़ी ज़बरदस्त आपको कॉल दिए जाते हैं, आपको लेवल दिए जाते हैं, आपको बताया जाता है, आपको सिखाया जाता है और पोजिशनल कॉल तो ज़बरदस्त होते हैं। ये हमारे कुछ मेंबर्स हैं जिनका काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ है। अगर आप हमारे पेड ग्रुप में भी ज्वाइन होना चाहते हो, हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कीजिए किसी भी एक में और हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए। साथ ही साथ अगर आपको ऑनलाइन क्लास का बेनिफिट लेना है तो आप हमारे ऑनलाइन क्लास का भी बेनिफिट ले सकते हो हमारे साथ अकाउंट ओपन करके।
देखिए अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह पंद्रह मिनट का चार्ट ओपन किया है। काफ़ी बढ़िया चार्ट है, इसको समझोगे सब कुछ समझ में आएगा। सबसे पहले देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा इस जगह पंद्रह मिनट का चार्ट है, ठीक है, इस चीज़ को देख लीजिए यहाँ पे, ठीक। उसके बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा इस प्राइस से जो आपका सत्ताईस तारीख है, सत्ताईस तारीख से लेके ये ऊपर की प्राइस, यानी अगर मैं बात करूँ एक सितंबर, एक सितंबर तक, ठीक है, ये आपको प्राइस दिखाई दे रही है। एक सितंबर के बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए आपको देखने को मिलेगा ये मार्केट आपका पूरा साइडवेज है, पूरा मार्केट देखिए साइडवेज है। ऊपर की साइड भी अगर आप देखोगे तो ऊपर का भी मार्केट आपका पूरा साइडवेज है, ठीक है। अब ये चीज़ों को समझिए कि देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिला तेईस तारीख को मार्केट साइडवेज था, चौबीस तारीख को तेज़ी आई और ये तेज़ी आपकी पच्चीस तारीख को कंटिन्यू रही। फिर आपकी देखिए पच्चीस से लेके छब्बीस, सत्ताईस और तीस इस दिन मार्केट यहाँ पे पूरा साइडवेज आपको देखने को मिला, ठीक है, मार्केट पूरा साइडवेज था। तो देखिए हमको क्या समझ में आया इस जगह, हमको समझ में आया है कि भाई देखिए इस जगह पैंतीस हज़ार चार सौ से मार्केट में कंटिन्यू तेज़ी दिखाई दी और ये तेज़ी आपको देखने को मिली इस जगह छत्तीस हज़ार चार सौ के समथिंग, ठीक है, छत्तीस हज़ार चार सौ, यानी अगर मैं बात करूँ हज़ार पॉइंटों की इसमें तेज़ी देखने को मिली।
उसके बाद देखिए मार्केट में एक दिन और आपको तेज़ी दिखाई दी थी, वो एक सितंबर को। एक सितंबर को मार्केट में तेज़ी दिखाई दी थी, जो कि कहीं ना कहीं आपको ऊपर के लेवल पे दिखाई दी थी। और यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये आपकी तेज़ी गई थी सैंतीस हज़ार के समथिंग, सैंतीस हज़ार तक ये आपकी तेज़ी गई थी। वहाँ से देखिए करेक्शन आया, यानी एक बार करेक्शन, दो बार करेक्शन। आज के दिन भी देखिए बाज़ार में उसी लेवल से करेक्शन आया था, अगर आपने मार्केट को बिल्कुल सही तरीके से देखा होगा। उसके बाद देखिए बीच में अगर आप देखोगे दो बार देखिए यहाँ पे भी एक बड़ा रेजिस्टेंस आपको दिखाई दे रहा है। यानी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे दो चीज़ें देखिए समझ में आती हैं कि एक तो बाज़ार में देखिए इस जगह छत्तीस हज़ार आठ सौ के ऊपर बाज़ार निकलता है तो यहाँ पे हमको 200 पॉइंट की तेज़ी देखने को मिलती है, जो कि कहीं ना कहीं इस जगह सैंतीस हज़ार तक जाती है। ठीक है, 200 पॉइंट की तेज़ी देखने को मिलती है जो कि कहीं ना कहीं सैंतीस हज़ार तक ऊपर की साइड जाती है। और नीचे की साइड इसमें सपोर्ट देखने को मिलता है, जो कि मैं आपको इस जगह दिखाना चाहूँगा, जो सपोर्ट आपका आता है छत्तीस हज़ार पाँच सौ के आसपास, छत्तीस हज़ार पाँच सौ के आसपास का सपोर्ट निकल के आता है। तो यहाँ पे दो चीज़ें हम कर सकते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे मैं आपको ट्रेंड लाइन खींच के बताऊँगा और बिल्कुल देखिए लेवल के साथ काम कीजिए। सबसे पहले तो देखिए इस जगह आपको देखने को मिलेगा कि अगर छत्तीस हज़ार पाँच सौ, यानी ये मार्केट देखिए ये आपका एक लेवल है छत्तीस हज़ार पाँच सौ का, ये मैं आपको लिखना चाहूँगा छत्तीस हज़ार पाँच सौ का, इसके ऊपर बाज़ार होता है, जैसे कि आया छत्तीस हज़ार पाँच सौ, इसके ऊपर बाज़ार होता है तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम देखिए इस जगह सीई बाइंग कर सकते हैं। क्या बाइंग कर सकते हैं, सीई बाइंग कर सकते हैं, क्योंकि अक्सर यहाँ पे देखने को मिलता है कि ये छत्तीस हज़ार पाँच सौ पर सपोर्ट ले रहा है। अगर जहाँ पे हम सीई बाइंग करते हैं तो हमारे जो टारगेट होंगे छत्तीस हज़ार छः सौ सबसे पहला टारगेट, और दूसरा टारगेट इस जगह देखने को मिलेगा छत्तीस हज़ार आठ सौ। यानी अगर मैं बात करूँ तो 300 पॉइंट के इस जगह टारगेट देखने को मिलेंगे। पहली कंडीशन तो हमको ये देखने को मिला हम इस तरीके से काम कर सकते हैं, ठीक है। दूसरी कंडीशन कि अगर बाज़ार हमको देखिए ऊपर के लेवल पे मिलता है, यानी अगर मैं बात करूं इस जगह हमको बाज़ार मिल जाता है सैंतीस हज़ार के आसपास, तो हम उस जगह क्या कर सकते हैं, पीई बाइंग कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे पीई बाइंग करने का एक तरीका है कि आपका जो एक कैंडल है, ठीक है, अब ये मत पूछिए कैंडल कौन सा, क्योंकि पंद्रह मिनट का चार्ट है, हम पंद्रह मिनट के चार्ट पर देख रहे हैं तो पंद्रह मिनट का चार्ट आपका बाज़ार ऊपर जाना चाहिए, लेकिन ओपनिंग जो आपकी ओपनिंग है और क्लोजिंग, क्लोजिंग आपका इसके नीचे देना चाहिए, सैंतीस हज़ार के नीचे देना चाहिए जब भी हम इस जगह शॉर्ट करेंगे, क्योंकि अगर सैंतीस हज़ार के ऊपर निकल जाता है तो फिर वो एक बुलिश पैटर्न में आ जाएगा। अगर ये इसके ऊपर नहीं जाता और इसके नीचे ही देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे नीचे आया फिर गिरावट देखने को मिली, नीचे आया फिर गिरावट देखने को मिली, तो इसके नीचे होना चाहिए। अगर इसके नीचे हमको मिलता है, अब इसके नीचे कितना होना चाहिए, 20 पॉइंट से लेके आपका इस जगह 30 पॉइंट आपका नीचे होना चाहिए, तो वहाँ पे हम पीई बाइंग करेंगे। फिर हमारे जो टारगेट होंगे वो टारगेट भी आप देख लीजिए इस जगह। सबसे पहला देखिए जो टारगेट आपको देखने को मिलेगा वो देखिए छत्तीस हज़ार नौ सौ का, दूसरा टारगेट देखिए छत्तीस हज़ार आठ सौ का और तीसरा टारगेट अगर मैं बात करूँ तो छत्तीस हज़ार छः सौ का ये हमको टारगेट देखने को मिलेंगे। यानी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे 400 पॉइंट के आपको टारगेट देखने को मिल जाते हैं।
अब मैंने आप सभी के सामने वन डे का चार्ट ओपन किया है। जब वन डे का चार्ट अगर आप देखोगे तो काफ़ी बढ़िया आपको चार्ट देखने को मिलेगा। देखिए सबसे पहले इसको समझिए कि चार्ट में है क्या। ऊपर की साइड अगर आप देखोगे तो ये देखिए ऊपर का एक कॉलम है और नीचे का एक कॉलम है। यानी अगर मैं बात करूँ ऊपर की जो इसमें रेंज दिखाई देती है वो देखिए सैंतीस हज़ार की दिखाई देती है। नीचे की रेंज की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे छत्तीस हज़ार पाँच सौ की दिखाई देती है। बीच की अगर मैं बात करूँ तो इसमें पाँच सौ पॉइंटों की रेंज आपको दिखाई दे रही है। अगर इस रेंज के ऊपर ये ब्रेक करता है तो वहाँ पे हमको बाइंग करना है, इस रेंज के नीचे ब्रेक करता है तो वहाँ पे हमको सेलिंग करना है, इस रेंज के ऊपर जाता है तो हमको देखिए सीई बाइंग करना है, इस रेंज के नीचे जाता है तो हमको पीई बाइंग करना है। बाकी सारे टारगेट मैंने आपको बता ही दिए हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।